चांड पुलिस ने किया अंदे कतल का खुलासा हत्यागर आरोपी ने फेका था कुवे में पूरी गटना चांद ताने छेतरे के अंदर का ताने वाले ग्राम नोनी बर्णा निवासी किसान जरेंड सिंग रगवन सी के खीट में बने कुवे का है जहां 19 नवंबर को एक यूति का शव बरामत किया गया था जिस पर पुलिस ने हत्या का केस दर्चकर मामले को जाच में लिया था पुलिस अदिक्षा के मारण रसन में जब जाच शुरू की इस अंदे हत्या कान का खुलासा हुआ इस दौरान कुछ लोगों से पूस्ताच की गई तो उन्होंने बताए कि गोलूस उर्फ सुशिल यादो पिता भागचन यादो निवासी नौनी बर्णा जो की काजल पर बुरी नियत रखता था जिसका विरोत काजल के द्वारा किया गया था इस पर नाराज गोलू ने देवी सितंबर को रात काजल की बेरहमी से हत्या कर शव को फत्तर बानकर कुए में फेक दिया था जब पुलिस ने आरोपी गोलू को गरबतार कर पूस्ताच की तो उसने जर्म कबल किया जहां पुलिस ने आरोपी को नियाले में पेश किया गया सिकेन बाराज से विनोत महुरी की रिपोर्ट चान लड़की को गाउं का एक गोलू यादाव है वो बुलिनियत से दिखता था तो आरोपी ने कुछताच में स्विकार किया है कि दिनांग तेश नौनेश की रात में ती लड़की को पीछा करके खेट की तरफ ले गया और नालेक पास ले जा के उसको कुछ करने को पूस करता दारा 302 और 201 के तहर दोताची अगया है